उसने अपनी याददाश्ट खो दी मैं समझी नहीं, आप्टिमस मेगाट्रॉन के दोस्त थे? हाँ, वो भी जिगरी दोस्त अगर आप्टिमस को खुद का नाम याद नहीं मतलब उसके हिसाब से उसे प्राइम का खिताब अब तक मिला नहीं है क्या, क्या, क्या मतलब? क्योंकि साचा अब उसके अंदर नहीं है इसलिए वो एक बार फिर से वही पुराना आप्टिमस बन गया है जो ना ही प्राइम था ना आप्टिमस बस एक पुराना मामूली कलग था, और आयन पैक्स मतलब उन्हें ऐसा लगता है तुम ये कहना चाहते हो कि प्राइम को लगने लगा है कि वो एक लाइब्रेरियन है और डिसेप्टी कौन भी? साथ धान वीरो, फिलहाल हमारा महमान अकेले में आराम कर रहा है लेकिन जब वो राइन पैक्स वापस आएगा, तब उससे तमीज से पेशाना और अगर किसी ने उसे आप्टीमस प्राइम कहा, तो मैं उसका मूँ तोड़ दूँगा लॉर्ड मेगाट्रोन, मैं मानती हूँ कि वो एक आटो बॉट था, लेकिन क्या उसे यूँ खुले आम छोड़ना खतरनात नहीं है? मेरी मर्जी के बगार इस शिप में एक बटन भी नहीं दबता, इस बात को याद रखना, अरैक्नेज, लेकिन तुम बिलकुल बेफिक्र रहो, ओराइन में वो दम नहीं, जो आप्टीमस में हुआ करता था फिर वो हमारी किस काम का है? हाँ, तुम देखोगी कि ओराइन पैक्स हमारे कितने काम आएगा? जीतने की आदर टालो मेरे दोस्त तुम देखोगी कि अराइन पैक्स दोस्त दिसप्टिकॉन बनना कोई भी चुन सकता है फाउलर पर मैंने कभी नहीं सूचा था कि आप्टिमस जैसा कोई उसे चुनने का फैसला कर सकता है तो वो दिसप्टिकॉन के साथ सिर्फ इसलिए है क्योंकि मेगट्रॉन ने उन पर कोई जादू टोना किया है भले ही ओरायन पैक्स अब एक आटोबाट ना हो यहां से लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि वो हमेशा से वही रहेगा यहां से हमें सिर्फ ये पता लगाना होगा कि वो कहां है एक सेकेंड मैं इंसान हूँ और मुझ में भी एक चिप लगाई गई है जिससे सरकार को पता रहे मैं कहां हूँ और तुम कह रहे हो कि तुम्हें पता नहीं कि प्राइम कहां है पृत्वी के कोर में जाने के बाद से ऑप्तिमस का सिगनल गायब हो गया है लेकिन हमें उसका पता लगाना ही होगा नहीं तो उसके contingency plan को पूरा करने क्यों मीट छोड़नी होगी contingency plan? मैं कुछ समझा नहीं ऐसा कोई वाट है भी? यानि वो चावी ये किसकी है? ये Vector Sigma की एक चावी है जहां सारे प्राइम्स का अग्यान सम्हाल कर रखा हुआ है क्या वो किसी तरह का सूपर कम्प्यूटर है? तो हम ऑप्टिमस की आदाश दोबारा उनमें डाउनलोड कर पाएंगे बढ़िया कहा है Vector Sigma? यहां पर है? या पीछे कही है? Vector Sigma सूपर कम्प्यूटर से भी बढ़कर है जैक वो रहस्य मईर शक्तियों का एक प्राचीन स्रोध साइबर्टरान पर है तुम आटो बोर्स के कबजे में थे उन्होंने तुमें काफी समय से बेहोश रखा था और हमें वो पूरा वक्त दूसरे प्लानेट पर गुजरना पड़ा दूसरे प्लानेट पर क्यों क्योंकि युद्धा रैचेट के गलती रादो ने इसका ये हाल बना दिया साइबर्टरॉन जैक्सन डार भी तुम किसी दूसरे प्लानेट पर नहीं जाओगे मैं जाओगी तुम भी नहीं जाओगी मीको इन में से कोई एक चला जाएगा जून सही है आटो बॉट्स का काम ये लड़का क्यों करेगा क्योंकि विक्टर सिग्मा को या तो एक प्राइम खोल सकता है या उसका चुना हुआ कोई शक्स आप्टिमस ने ये चाब ही जैक को दी थी अब उस पर जैक की ये खास चाब पड़ चुकी होगी मतलब जैक भी एक तरह से महान प्राइम बन गया है? यू समझ लो की जैक ही हमारे आटोबॉट आप्टिमस को वापिस लाने की एक आखरी उमीद है लेकिन आप्टिमस ने एक इंसान की जान खत्रे में क्यो डाली? वो भी एक बच्चे की मैं बच्चा नहीं रा मॉम शयाद आप्टिमस को जैक में वो नजार आया जो हम नहीं देख पाए मकसद चाहे जो भी हो जब तक साइबर्ट्रॉन पर जाने का रास्ता नहीं मिल जाता ये चाभी बेकार है वहाँ जाने का कोई तरीका नहीं है डूड ये है ना हमारे पास? मीको, ग्राउन प्रिज के जरीए वो मुश्किल से आत पर लोट पाए थे याद है हाँ, पर राचट ने इसे बनाया है तो वो इसे टर्बो चार्च कर देगा यखीन नहीं होता कि राचट ऐसा भी कर सकता है हाँ, और इतनी तबाही के बाद भी उसकी ताकट की भूख मिटी नहीं है उसकी हरकतों की वज़ा से हम यहां तक पहुँच गए यहां की लोग हमसे अच्छी तरह वाकिफ नहीं है लेकिन हमने उन्हें बचाने का जिम्मा लिया है जो साइबर्ट्रॉन में हुआ वो यहां नहीं होगा एक सवाल है मेगाट्रॉन हमें डिसेप्टिकॉन्स क्यों कहते हैं ये भी आटो बॉट्स की ही गंदी चाल थी वो चाते थे सब हमें शैतान समझे पर हम इस नाम को गर्व से लेते हैं अगर सच्चाई की रक्षा करना गुना है तो गुना ही सही अब चलो रायन बाची तो बाद में भी कर सकते हैं तुम आराम करो मेगाट्रॉन रैचिट को उसके किये की सजा देने के लिए मुझसे जो बन सके मैं करूँगा और तब तक मैं चैन से नहीं बैठूँगा लगता है हम और आयन को जहसा देने में कामियाब रहे अब वो हमारी उंगलियों पर नाचेगा तुमने देदा कोर को खाली कर दिया बढ़िया हमारे नए मेहमान को जितनी कम जानकारी मिले उतना अच्छा रहेगा उसे हमारे बारे में ऐसा कोई सुराग नहीं मिलना चाहिए जिससे उसे शक हो दो बॉडी स्लैंबर्गर स्पेशिल्स एंजोई हाई जैक सियरा तुम आज कल दिख्ते क्यू नहीं ये तुम क्या कहरी हो हमारी तो केमिस्टर थी ना motto क्लासBob के लिए बात से है किसी पार्टी में नहीं दिख्ते ओ और नहीं मौल में यहाई हेट पहने तुम्हें यहीं मिलूगा और क्या है कि बाकी वक्त मैं सैट की पढ़ाई पिर कुछ और काम भी निप्टाता हूँ रुको जाना मत वेल्कम तो ड्राइव इन आपका ओर्डर क्या है आज बच गये जैक, शिफ्ट खत्म चलो चले तो ये काम निप्टाते हो सियर आप, रुको वो मेरी मॉम थी तुम्हारे मॉम बाइक पर अच्छे लगती है इन कपड़ों में मैं बीच में टांग अड़ाना चाहती तो नहीं थी हमेशा अड़ाती हो आप्टिमुस का पता चला आज तो नहीं अब तक नहीं साइबर ट्रॉन पर जंग के आखरी दिनों में जब हमने आयकॉन हॉल के रेकॉर्ड्स हासिल किये थे तब हमें कुछ खास जानकर्या मिली थी जो आटोबोट्स के कोड्स में थी अब तक हम उन्हें समझ नहीं पाए उन आटोबोट कोड्स का मतलब आयकॉन का क्लार्क और रायन पैक्स बड़ी आसानी से बता पाएगा काफी कुछ दाओं पर लगा है तो क्या हमें सुरक्षा का इंतजाम कड़ा नहीं करना चाहिए नौक आउट मेरा मानना है कि ओरायन कम तनाव भरे माहौल में ज़्यादा अच्छा काम करेगा और उसे शक भी नहीं होगा फिर भी मैंने जान बूचकर ओरायन को एनर्जाउन के कमरे के काफी नस्दीक वाले कमरे में काम करने की जगाती है जो हमेशा कड़ी निगराने में रहता है मान कहें राचिट क्या तुम ग्राउन ब्रिज को टर्बो चार्ज करे हो वैसा ही कुछ ये सिर्फ एक कोशिश है ज्यादा उमीद मत लगाओ औरायन आया कौन का काम कहां तक पहुँचा मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है इसलिए सिर्फ तीन कोड ही समझ पाया हूं और उन कोड से तुमें क्या पता चला जंग के दौरान इसे जितना मैं समझ पाया हूं उसके हिसाब से ये कौओर्डिनेट्स लगते हैं उस जगे के जो इसी प्लैनेट पर है मुझे शक है कि उन्होंने वहां पर कोश छिपा कर रखा है साइबर्ट्रोन की किसी चीज़ को सुरक्षित रखने के लिए जैसे कोई एतिहासिक दस्तावेज या कोई पुरानी निशानी मुझे तो डर है कि वो कोई बेहत खतरनाख हत्यार है जिन्हें सही वक्त के लिए छिपा कर रखा है इसका मतलब जाहे कुछ भी हो जाए हम उस चीज़ को आटोबोट के हाथ लगने नहीं दे सकते कभी नहीं अच्छा हुआ जो तुम हमारे पास लौट आए और आयन पैक्स लौड मेगाट्रोन एक बात अब तक मुझे समझ में नहीं आई मुझे जो जानकारियां मिली है उनके मताबिक स्टार स्क्रीम आपका डेप्यूटी कमांडर है फिर भी माने उन्हें अब तक शिप पर नहीं देखा अफ्सोस कमांडर स्टार स्क्रीम मर चुका है और आयन बहुत सवाल पुछता है एक क्लर के लिए अच्छी आदत है लेकिन डिसेप्टिकॉन के लिए नहीं वो धीरे धीरे हमारी चाल समझ जाएगा और उसकी सही गलत की परिभाषा उसके काम में रोक लगाएगी बस इससे पहले कि मैं उसे मारने पर मजबूर हो जाओं वो आया कौन की सारी जानकारी मेरे हवाले कर दे स्पेस ब्रिज बनाने के लिए हम उनके जरी आप्टिमस तक पहुच पाएंगे रोल आउट पावर सोर्च रप दो क्या किसी की याद नहीं सता रही ब्रिज को शुरू करो हम तुम्हारे बॉस को कह देंगे के तुमने सलाम भेजा है और सी क्या मुस्लिबत है आप्टिमस कहा है जबादो जबादो क्या आर्सी मुझे उसका स्वाकत करने दीजिए नहीं अगर ओराइन की नजर एक और आटो बाट पर पड़ गई और अगर उसने अपनी आखों के सामने उसे दम तोटे देख लिया तो उसके सवाल सारे की एक कराई पर पानी फेर देंगे कुछ भी करके आर्सी को इस शिप से जल्द से जल्दरा बना करो हुरायन अपने कमरे में वापस जाओ लॉर्ड मेगत्रोन का हुक्म है एतनी भगदड क्यों मची है यह क्या तुम नहीं डिसेप्टिकॉन का ठिकाना जान पाई और नहीं देख पाई कि आप्टिमस वहां है या नहीं उतना वक्त नहीं मिला तुम्हें उसके जरूरत थी मुझे तो बस अपने लीडर की जरूरत है तुमने पूरी कोशिश की हमें से कोई वहां होता तो आप्टिमस उसे वहां से बचा लाते मैं उन्हें नहीं ला पाई बात खत्म रैचिट तुम सबने यह क्या किया वहां पर कई लोग सखमी हो गए और उपर से मुझसे सैंखड़ सवाल पूछे जा रहे हैं तुम ओट्रोबोट्स ने अगर कुछ नहीं किया तो पेंटेगॉन तुमारा बेस बंद करवा देगी उसके बाद तुम कहां जाओगे क्या पता शायद वो हमें किसी आइलन पर भेज दे या स्पेस में उड़ा दे कम से कम चांग तो छूटेगी फावलर का कोई दोश नहीं डिसेप्टिकॉन से लड़ने से पहले आप्टिमस इंसानों को वहां से कहीं और जाने को कहते हमें नहीं मालूम कि आप्टिमस क्या करते हैं क्योंकि वो यहां है ही नहीं वा तुमने तो हम सबकी आँखें खोल दी ऐसी और भी कोई बात है जो तुम हमें बताना चाहोगे बच्चों के सामने मेरा मूं मत खुलवाओ हे सबका ध्यान फुजूल की बातों पर ही क्यों है कोई यह क्यों नहीं सोच रहा कि डिसेप्टिकॉंस वहां से क्या ले गए हैं पिछली बार जो पावर सोस हमने बनाया था वो उसे दुबारा ले गए स्पेस बिज बनाने के लिए और इस बात पर ध्यान दे कर करें क्या हम उनके स्पेस बिज के तयार होने का इंतिजार करेंगे क्यों तक कि वो साइबर ट्रॉन से और ज्यादा जॉंबिस यहां लिया है नहीं ताकि हम उसका इस्तमाल करके साइबर ट्रॉन तक मुझे भेच सके वो यह तो बड़ी आइडिया है मीको की मंजूरी मिल गए अब सब ठीक हो जाएगा मैं यह नहीं कह रहा यह आसान होगा लेकिन तुम पहले भी स्पेस बिज पर कबजा कर चुके हो हमने उसे उड़ा दिया था इसे लिए कबजा करने और बरबाद करने में बहुत फर्क है बंबल भी ने सही कहा कोई तो रास्ता जरूर होगा हेलो स्पेस बिज का मतलब समझते हो स्पेस बहुत बड़ा है कोई छोटा इलाका नहीं है जिसका पता किया और बस वहाँ चले गए हम प्रित्वी के और्बिट की छान बीन कर चुके हैं कुछ होता तो हमें जरूर पता चलता तो हो ना हो बिज यहीं पर होगा आध पर यह तो लोहे के कबार में स्कुरू ढूणने के बराबर है तो अभी से उसे ढूणने में लग जाते हैं लेकिन अब भी हम यह नहीं जानते कि डिसेप्रिकॉन आप्टिमस से क्या चाहते हैं क्या वो सुरक्षित है भी या नहीं स्टार्स्क्रीम कमांडर स्टार्स्क्रीम कहो तुम्हें जन लग गया है क्या जल्दी से अपने हतियार नीचे करो माफ कीजिएगा सर लेकिन लॉड मेगाट्रोन का हुक्म है कि आपको शिप में देखते ही गायद कर लिया जाए क्या जरूर तुमसे समझने में भूल हुई होगी धिया ज़र तुमसे समझने विया जरूर झाले ज़र टूर यूरूर थेखते ही विया जरूर तुमसे से अपने है कि अथरूर थेकि अज़कर अपने है आप्टिमस प्राइम आप्टिमस प्राइम